नमस्कार दोस्तों, political netaji में आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज मैं किसी सब्सक्राइबर या दर्शक के कहने के बाद ट्रांसफ़र के संबंध में यह वीडियो बनाने जा रहा हूँ। दोस्तों, रेलवे में ट्रांसफ़र रेलवे कर्मचारी की एक बहुत बड़ी चिंता का सबब रहता है, वो भी स्पेशली ग्रुप सी और ग्रुप डी कर्मचारी के लिए। तो आज मैं यहाँ बताने जा रहा हूँ कि रेलवे में ट्रांसफ़र कई प्रकार के होते हैं। एक, ओन रिक्वेस्ट जोनल ट्रांसफ़र, दो, म्यूचुअल ट्रांसफ़र, तीन, spouse ground transfer, fourth, inter divisional transfer, fifth, periodical transfer या प्रमोशनल ट्रांसफ़र या एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड पे दिया जाने वाला ट्रांसफ़र। तो चलिए बात करते हैं पहला यानी ओन रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र, इसे जोनल ट्रांसफ़र भी कहा जाता है। यह ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट एम्प्लॉय अपनी इच्छा से अपने पसंद के जोन के लिए लगाता है या नेटिव या होम टाउन लगाता है। पहले पाँच साल के इसमें कोई बाध्यता नहीं थी, मगर हाल में किए गए बदलावों के तहत पहला, आपकी सर्विस पाँच साल पूरी होनी चाहिए। दूसरा, पाँच साल बाद वो अपने पसंद के जोन में लगा सकता है, जहां वो उस जोन के मैक्सिमम तीन डिवीज़न का प्रेफरेंस ऑर्डर दे सकता है। यानी अगर उस जोन में आपका ट्रांसफ़र होगा तो आपने जिस डिवीज़न के लिए लगाया है उस जोन में, उसमें पहले दूसरे प्रेफरेंस के हिसाब से, वैकेंट वैकेंसी के हिसाब से आपको अलॉट किया जाएगा डिवीज़न। नंबर तीन, यह जिस जोन के लिए आप ट्रांसफ़र लगाना चाहते हैं तो पहले आप जिस जोन में हैं वहाँ पहले अपना एप्लीकेशन सबमिट करेंगे। वह एप्लीकेशन आपके कंसर्न जोन जहाँ के लिए आपने रिक्वेस्ट लगाया है वहाँ भेजा जाता है, और वहाँ भेजने के बाद उस कंसर्न जोन से जहाँ के लिए आपने रिक्वेस्ट लगाया, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट आने के बाद आपका जोन आपके डिवीज़न को रिलीव करने का आदेश देता है, और डिवीज़न द्वारा रिलीव कर दिए जाने के बाद आपको वहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाता है। नंबर चार, रिलीव होने के बाद आपको कंसर्न जोन में रिपोर्ट करना पड़ता है। आपको सीनियरिटी वहाँ पे बॉटम सीनियरिटी में आ जाती है, यानी आप वहाँ जैसे ही रिपोर्ट करते हैं तो उस डिवीज़न के आप सबसे जूनियर हो जाते हैं, यानी जूनियर मोस्ट आप वहाँ पे हो जाते हैं। नंबर फाइव, एनओसी आने के बाद छः महीने के अंदर ट्रांसफ़र ऑर्डर निकलना चाहिए या रिलीव किया जाना चाहिए, अन्यथा as per railway board letter छः महीने बाद आपका एनओसी निरस्त हो जाता है। नंबर छः, own request transfer list आपके डिवीज़न के सीनियरिटी के हिसाब से बनता है, यानी आपसे पहले आपके सीनियर का यदि कोई रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र है तो उसका ट्रांसफ़र पहले किया जाएगा। ये अलग बात है कि वो ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट होने के बाद भी वो चाहे तो अपना वापस ले सकते ट्रांसफ़र, अगर नहीं जाने का मन हो, बशर्ते उनका ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट एप्लीकेशन पहले लगा हो और नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट पहले आया हो। यानी ट्रांसफ़र सीनियरिटी एप्लीकेशन सबमिशन और एनओसी के हिसाब से डिसाइड किया जाता है। सीनियर होने पर भी, मान लीजिए सीनियर होने पर भी अगर जूनियर ने एप्लीकेशन पहले सबमिट किया और एनओसी पहले आया तो ट्रांसफ़र लिस्ट जो होगी उसमें जूनियर का ट्रांसफ़र सीनियर से पहले हो सकता है। नंबर सात, ओन रिक्वेस्ट ट्रांसफ़र यानी जोनल ट्रांसफ़र के बाद किसी प्रकार के ट्रांसफ़र बेनिफिट नहीं दिया जाता है। जैसे दस दिन का लीव मिलता है या आपको एक बेसिक का 80 परसेंट पे किया जाता है एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड ट्रांसफर में, जो आगे बताने वाला हूँ मैं, तो ये बेनिफिट्स इसमें नहीं मिलते हैं क्योंकि आपने अपने इच्छा से लगाया है रिक्वेस्ट, इसलिए ट्रांसफर रिलेटेड कोई भी बेनिफिट आपको नहीं दिया जाता है। अब बात करते हैं कि मान लीजिए क्या होता है बॉटम सीनियरिटी। मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पे आप 4600 ग्रेड पे में हैं, जहां से आप ट्रांसफ़र करवाना चाहते हैं, तो own request transfer में ट्रांसफ़र होने के बाद जिस डिवीज़न या जोन में आप रिपोर्ट करते हैं तो वहाँ पे आपका ग्रेड पे 4200 में इनिशियल में काउंट आ जाता है और वहाँ पे आप बॉटम सीनियरिटी में आ जाते हैं। और अंत में आप वापस अपने पेरेंट डिवीज़न यानी जहाँ से आपने ट्रांसफ़र लिया है वहाँ से वापस ट्रांसफ़र नहीं ले सकते। तो ये हुआ आपका ओन रिक्वेस्ट जोनल ट्रांसफ़र। चलिए अब इसके बाद बात कर लेते हैं periodical transfer के संबंध में। यह आपको आपके पोस्टिंग के चार वर्ष पूरा होने के बाद सामान्यतः किया जाता है, वैसे एक साल या दो साल पर भी किया जाता है। और ये आपके आप अपने पसंद के स्टेशन का रिक्वेस्ट एप्लीकेशन लगा सकते हैं। जैसे कि आप जहां पोस्टेड हैं और उसके बाद आपको नियरेस्ट कोई स्टेशन या किसी पर्टिकुलर स्टेशन पे काम करना है तो उसके लिए आप रिक्वेस्ट लगाते हैं, एप्लीकेशन सबमिट करते हैं। रिक्वेस्ट लगाने का मतलब यहाँ पर यह है जिसमें आप तीन स्टेशन का प्रेफरेंस देते हैं, तो वहाँ वैकेंसी होने के बाद या चार साल का आपका टर्म पूरा होने के बाद आपका ट्रांसफ़र किया जाता है। रिक्वेस्ट नहीं लगाने पे आपका एडमिनिस्ट्रेशन अपने मन से एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड पर ट्रांसफ़र करता है और वो कहीं भी पूरे डिवीज़न में कर सकता है। तो नॉर्मली एम्प्लॉय कहीं भी ट्रांसफ़र और ट्रांसफ़र के बाद होने वाली समस्या ना हो, इसके लिए वो रिक्वेस्ट लगाते हैं। अगला, प्रमोशनल ग्राउंड पर होने वाला ट्रांसफ़र, यानी मान लीजिए आप 4200 ग्रेड पे में काम कर रहे हैं या कोई 2400 ग्रेड पे में एम्प्लॉय काम कर रहा है, कोई 1800 ग्रेड पे में काम कर रहा है, तो 1800 से 1900 या 2400 से 2800, 4200 से 4600 में प्रमोशन होने पर एम्प्लॉय का ट्रांसफ़र प्रशासन कर सकता है, जिसे प्रमोशनल या एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड का ट्रांसफ़र कहा जाता है। इसमें आपको ट्रांसफ़र रिलेटेड बेनिफिट्स दिए जाते हैं, ten days leave along with आपके बेसिक का 80 परसेंट आपको पे किया जाता है। हालांकि आपका एडमिनिस्ट्रेटिव ग्राउंड पर ट्रांसफ़र ना केवल डिवीज़न, कभी-कभी जोन में भी कहीं पर किया जा सकता है। ये आपके अपॉइंटमेंट लेटर में इवन है कि रेलवे आपका कहीं भी ट्रांसफ़र कर सकती है, मगर सामान्यतः निन्यानवे दशमलव नौ नौ परसेंट केस में ऐसा नहीं होता है। चलिए अब बात करते हैं म्यूचुअल ट्रांसफ़र के बारे में, जो बहुत ही फास्ट और बहुत ही ईजी तरीके से होता है। नाम के अनुसार इसमें ट्रांसफ़र में एम्प्लॉय दोनों तरफ के होते हैं। अगर किसी एम्प्लॉय को मुंबई से दिल्ली म्यूचुअल ट्रांसफ़र करवाना हो तो एक एम्प्लॉय मुंबई का और एक एम्प्लॉय दिल्ली का होता है।
यानी म्यूचुअली दोनों तरफ के डिटेल्स दोनों तरफ भरे जाते हैं और एप्लीकेशन रिक्वेस्ट सबमिट किए जाते हैं। दोनों एम्प्लॉय सेम कैडर से होने चाहिए। हालांकि अभी एक रेलवे बोर्ड का लेटर आया है जिसके तहत ग्रुप डी कर्मचारियों के लिए कुछ डिपार्टमेंट में छूट दी गई है कि अगर कैडर, अगर ग्रेड पे सेम है तो डिपार्टमेंट अगर अलग-अलग है तो भी म्यूचुअल करवा सकते हैं, यानी एक पॉइंट्समैन चाहे तो एक ट्रैक मेंटेनर से करवा सकता है। लेकिन सामान्यतः सभी ग्रुप सी कर्मचारियों में ऐसा नहीं है, सिर्फ ग्रुप डी कर्मचारियों के कुछ डिपार्टमेंट्स के लिए ऐसा किया गया है। तो ग्रुप सी में दोनों एम्प्लॉय सेम कैडर के होने चाहिए, दोनों का म्यूचुअल कंसेंट होना जरूरी है और दोनों का एक दूसरे के डिवीज़न में यानी सबमिशन जो होगा ट्रांसफ़र वो मुंबई दिल्ली का दोनों के डिवीज़न में सबमिशन होगा और ट्रांसफ़र दोनों का दोनों ही डिवीज़न में होगा, यानी जिस डिवीज़न के लिए रिक्वेस्ट लगा है उसी डिवीज़न में ट्रांसफ़र होगा और यह ट्रांसफ़र डिवीज़न लेवल पर होता है। समय, यह ट्रांसफ़र सामान्यतः तीन महीने में निर्धारित अवधि है, लेकिन पाँच से छः महीने मुख्यतः लग ही जाते हैं। उसके बाद दोनों एम्प्लॉय में जो जूनियर होता है, अब सीनियरिटी जैसे जोनल रिक्वेस्ट ट्रांसफर में आप बॉटम सीनियरिटी पे जाते थे, लेकिन इसमें क्या होता है कि दोनों एम्प्लॉय में जो जूनियर होगा उसकी सीनियरिटी दोनों एम्प्लॉय को प्राप्त होती है। और सेम सिचुएशन, आप पेरेंट डिवीजन में ट्रांसफ़र सीक नहीं कर सकते हैं। और इसमें ट्रांसफ़र होने के लिए एक और क्राइटेरिया है जो बहुत महत्वपूर्ण है, या तो आपका मोड ऑफ सिलेक्शन, यानी अगर आप आरआरबी से आ रहे हैं या प्रमोशनल कोटा से आ रहे हैं, या आपका कैटेगरी सेम होना चाहिए, यानी आरआरबी आरआरबी का म्यूचुअल ट्रांसफ़र हो सकता है, तब कैटेगरी मैटर नहीं करती है। और अगर कैटेगरी सेम है, यानी जनरल ओबीसी का जनरल ओबीसी से और एससी एसटी का एससी एसटी से ही होगा। डिफरेंट कैटेगरीज में यानी एससी एसटी का जनरल ओबीसी से नहीं होगा, जनरल ओबीसी का एससी एसटी से नहीं होगा और आरआरबी का डिपार्टमेंटल से नहीं होगा। अब बात करते हैं स्पाउस ग्राउंड ट्रांसफ़र के संबंध में। स्पाउस यानी पति पत्नी, यह ट्रांसफ़र भी 90 दिनों के भीतर करने का नियम है। इसमें आपके पत्नी या पति किसी को सेंट्रल या स्टेट या पब्लिक अंडरटेकिंग या सेमी गवर्नमेंट जॉब में होना चाहिए। उसमें होने के बाद स्पाउस ग्राउंड जॉब के डिपार्टमेंट हेड के डॉक्यूमेंट्स को आपको अपने डिपार्टमेंट में सबमिट करना होता है। इसकी फाइल अन्य ट्रांसफ़र की फाइल से फास्ट और अलग क्रिएट की जाती है। सेम आपको पर्टिकुलर डिवीजन से एनओसी आने के बाद आपका ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। और स्पाउस ग्राउंड ट्रांसफ़र सबसे फास्टेस्ट ट्रांसफ़र में एक गिना जाता है म्यूचुअल ट्रांसफ़र के साथ। और यहाँ तक इसमें कई जगहों पे नियम बनाए गए कि स्पाउस ग्राउंड पे ट्रांसफ़र होने वाले एम्प्लॉय की जो पोस्टिंग होगी उसके स्पाउस, यानी मान लीजिए पति या पत्नी के जॉब के ग्राउंड पे अगर आप ट्रांसफ़र ले रहे हैं तो उनके जॉब के विद इन थर्टी किलोमीटर के रेशियो में ऑलवेज आपकी पोस्टिंग की जाएगी। तो ये बहुत बड़ा बेनिफिट है स्पाउस ग्राउंड ट्रांसफ़र के संबंध में। और इसके लिए आपको अप्लीकेशन लगाना पड़ता है सेम प्रोसेस से। जो स्पाउस आपके अलग डिपार्टमेंट में वर्क कर रहे हैं वहाँ से डॉक्यूमेंटेशन लाना पड़ता है कि आखिर किस डिपार्टमेंट में काम कर रहे हैं। यह भी डिवीज़न के लेवल पर ही होता है। यानी आज मैंने ट्रांसफ़र के संबंध में आपको जो बताया, zonal request transfer, mutual transfer, spouse ground transfer और periodical transfer, promotional transfer, administrative transfer, इतने ट्रांसफ़र। अब एक लास्ट ट्रांसफ़र जिसके संबंध में मैं बात करना चाहूँगा, यह ट्रांसफ़र है inter डिविजनल ट्रांसफ़र, यानी किसी भी जोन में डिवीज़न चेंज करना हो, जैसे सेंट्रल रेलवे है, अगर उसके मुंबई से आपको भुसावल डिवीज़न में जाना हो जो एक ही जोन में है, तो यह भी ट्रांसफ़र रिक्वेस्ट होता है, यह भी फास्ट होता है, यह दो तीन साल के अंदर करवा दिया जाता है। तो नॉर्मली एक तरह से आपका ट्रांसफ़र आपके नेटिव लैंड या होम टाउन के लिए हो सकता है, करवाया जा सकता है, थोड़ा समय लगता है लेकिन ज़रूर होता है। आपके पसंद के स्टेशंस भी दिए जाते हैं। तो ये थी ट्रांसफ़र के संबंध में जानकारी दोस्तों।